नमस्कार आप देख रहें न्यूज नाइन भारत और मैं हूँ आपके साथ असोग चौहान देश और दुनिया की तमाम खुबरों पर आएए डालते हैं एक नजर आदर्स समयोजी सिच्चक सिच्चा मित्र वेलफियर एसेसियन जनपत आज़मगल एकाई के बैनर तले एक दिवसिय धरनापरदर्सन का आयोजन जिला अध्यच हरेंद कुमार सिंग की अध्यस्ता में संपनुगा बैठक करने को संबोधित करते हुए जिला मंत्री ओम प्रक सोता रहा है सरकार पिछले चुरावी गोश्रा पत्र के वादे को पूरा करे अन्यथा लडाई अब आरपार की होगी धरने को संबोधित करते हुए जिला मीडिया परभारी सुर्प्रकास सिंग ने कहा कि सरकार सिच्चा मित्रों और उनके परिवार की दैनी दसा को देखत सिच्चा मित्र अब चुप बैठने वाला नहीं है धरने को संबल प्रदान करते हुए रांती उपात यज केलास यादों ने कहा कि 25 जुलाई 2017 मानी सरोच नियाला ने सिच्चा मित्रों का समयोजर अवैत करात देते हुए निरस्त कर दिया तब से अब तक लगबग 8000 सिच जमाईक ? निधन हो गया उनके बैसारा परिवारों को सरकार तक आल आर्थिक मदत करे और उनके परिवार को जब तक ओटे का लाप के प्रोधान को लाग log करें अब शरकार से मांग करते हैं कि सरकार सिच्चा मित्रों के हितों को ध्यान में रखते हुए जल से जल हमारी मांग को पूरा करें अन्य था हम सलक से लेकर संसर तक संगर्ष करने को तयार हैं धरने की अध्यस्ता कर रहे हैं जिलाद्यच हरिंद कुमार सिंग ने कहा कि हम विगत 23 वर्सों से अनवरत प्रात्मिक विद्यालों के ताले खोलने से लेकर बंद अगर सरकार हमारी मांगो की अन्देखी करती है तो हम आरपार की लडाई के लिए तयार हैं अध्यस्ता हरिंद कुमार सिंग संचालन नागेंद सिंग ने किया घरने में मुख रूप से सिच्छा मित्र उपस्तित रहें विजय बहादूर मौर जिया संगठर मंत्री अजय क कुमार सिंग, स्री निवास स्कुला, सबीर अमत, सुनिल परजापती, अनिल दूबे, रविन सिर्वास्तो, औसल दूबे, दूद नात्मोर, अउधेश सिंग, महंदर सिंग, उपेंदर सिंग, अनिता सरोज, राकेश राय, नीलम, सुनिता, मिर्जा, ससीकला पांडे, संगराम यादो, जेतिंदर प्रसाद, कैलास नात यादो, मदन यादो, सुगरिव, पूनम सिंग, सारदा सिंग, कंचन सिंग, कैलास चवान, गुलाब राम, कमलेश परजापती, नरिंदर राजबर, जैराम, अध्या प्रसाद, मनी सिंग, सैज सेकडो की संख्या में आज सर, हम लोग आजमगड के मुख्याले पर रिक्षा एक्ष्टेंड पर आयो हुआ हैं सभी सिच्छा मेत्र, और एक दिवसी धरना प्रदर्शन के माध्यम से, हम यहां के आजमगड के जीले के डियम सहाब को ग्यापन देंगे, जो हमारी मांगे हैं उस ग्यापन पत्र में ग्यापन पत्र में सर लिखा हुआ है, और इन डियम सहाब के माध्यम से, हम उत्रपरदेश के सरकार को भारत के सरकार को हम देना चाहते हैं, और हमारी मांगे इसमें जो लिखी गई हैं, हम यहां पर सर अपने धरना प्रदर्शन के माध्यम से बीना अनुनाय और निव प्रधान मंत्री जी तो मैं निवेदन करते हुए बसे हैं आज पुमार सिंह जिलाद जर्च आजमगर तो जिए जिए बच्छी जिलाई 2017 को हमारा समयोजन सुप्रिम कोड़ द्वारा निरस्थ हुआ इसके बाद मानी प्रधान मंत्री जी द्वारा मुख्य मंत्री जी द्व जिए गए और 17 के घोषणा पत्र में उन्होंने कहा था हमारे साथ मिन्याइचिया जाएगा नियुचित सम्मान सहित खल निकाला जाएगा और आज 7 साल के लगभग उनकी सरकार को होने को हैं हमारे उपर जरा सा विचार नहीं किया गया हम जबकि सामंजे से बना करके उनक मुक्त मंत्री जी से कहना चाहते हैं अगल बगल की जो प्रदेश सरकारें हैं भारत की और भी जो प्रदेश सरकारें सिख्षा मित्रयाद जो भी जिस रूप में काम कर रहा है समीदा पर उसका जो हल निकाला गया है उन्हें अस्थाई किया गया उनका मांदे में प्रिद् बनाने की प्रिपा की जाए आज जो है आदर सिच्छा मित्रों फैर एसोसियेशन आजमगड का एक दिशी धर्णा प्रदसंद प्रांते नेत्रितों के आवान पर किया गया है 2017 में हम लोगों का जो है नियाले से समायोजन निरस्त हुआ इसके बाद हम लोग 6 साल तक सरकार से लगाता सामंजस से बनाते रहे और अपने मांगों को रखते रहे लेकिन सरकार द्वारा हमारी किसी भी मांग पर अब तक कोई विचार नहीं किया गया इसलिए आज जो है एक दिशिया धरना पर दसन रखा गया है जिसमें हम आधरने जिलादिकारी महोदय के मात्यम से माने मुक मंत्री जी को अपनी मांगों से सम्मंदित क्यापन देंगे और यदि एक माह के अंतरगत हमारी मांगों पर कोई उचित कारवाई नहीं की गई तो आगामी 9 वर्स 2024 में हम लखनों की सरजमी पर अपना आंदोलन करने के लिए बात होंगे हमारी मांगे हैं जो है कि संभाइधानिक व्यवस्था के अंशार समानकार समान बेतन दिया जाए और एक जिससे के एक लाग पचास जा सिच्छामित्रों का परिवार को जीवन-दान मिल सके हैं सिच्छामित्रों को पूर की बात क्योंकि कुछ जिलों में हमारे सिच्छामित्र भी दूर दूर पड़ेवे हैं जो कि पार रही है ना तो वह स्वयम अपने बच्चों के भविष्ट को ही सवार सजा और पार रही है और इसलिए उनको जो उनके सच्छाल के बिद्यालेओं में भेजा जाए और मिर्थक सिच्छामित्र लगबग हमारे उनके परिवार को आर्थिक सायोग वह उनको जो है नौकरी दिया जाए यहां ख़बरों का सिलसिला कभी नहीं थमता सिर्फ और सिर्फ बने रहे निउस नाइन भारत पर अब चाहूंगा इजाजर नमस्कार बने एंगा खब चाहूंगा ।